ओम सभी को सूचित किया जाता है कि डॉक्टर कपिल देव द्विवेदी जी द्वारा लिखित रचनानुवाद कौमुदी को संस्कृत माध्यम से पढ़ने के लिए आज ही निम्न व्हाट्सएप संख्या पर संपर्क कर अपना रजिस्ट्रेशन शीघ्र करा लें, अन्यथा आप कक्षाओं को पढ़ने से वंचित रह जाएंगे। व्हाट्सएप एवं Telegram number nine five eight two one zero four two six one.
ॐ श्री परमात्मने नमः। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। ॐ असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मामृतंगमय। ॐ शांतिः शांतिः शांतिः। सर्वेभ्यो नमो नमः। मित्राणि, devvani sanskritam you ई गुरुकुलम यूट्यूब चलदृश्यं प्रति भवतां सर्वेषां हार्दिकं स्वागतम्। अद्य वयं प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुद्याः त्रयोविंशतितमस्य अभ्यासस्य प्रथमं खण्डं पठिष्यामः। गते पाठे प्रदत्तस्य कार्यस्य मेलनम् अपि कारयिष्यामि च। अस्तु, प्रथमं कार्यस्य मेलनं कुर्मः। मैंने आपको 21 वाक्य बनाने के लिए दिए थे, उनको क्रम से मिलाइएगा। क विभाग के वाक्यों को मिलाइएगा। अब ये ख विभाग के वाक्यों को मिलाइएगा। अब ग विभाग के वाक्यों को मिलाइएगा। अब इसके बाद में मैंने आपको कार्य दिया था कि वाक्य बनाओ, आपने बना लिए होंगे। मैं इसमें थोड़ा सा आपका इतना सहयोग कर देता हूं कि सेविष्यते यह प्रथम पुरुष एक वचन है, इसलिए इसका कर्ता भी आपको प्रथम पुरुष एक वचन लगाना है।
शिक्षिष्ये ये उत्तम पुरुष एक वचन है तो कर्ता उत्तम पुरुष एक वचन होगा। और सहिष्ये यह भी उत्तम पुरुष एक वचन है। लप्स्यते यह प्रथम पुरुष एक वचन है। और रंस्ये यह उत्तम पुरुष एक वचन है। तो जो जो जिस जिस पुरुष में है, उनके अनुसार ही कर्ता का पुरुष और वचन आपको लगाना है। और बीच में कुछ कर्म वाची पद भी रखेंगे, उनमें द्वितीया का प्रयोग कीजिएगा। अब हमने आपको संधि दी थी बनाने के लिए, संधि को चेक कीजिएगा। अत्र प्लस एषः अत्रैषः, न प्लस एतत् नैतत्, पश्य प्लस एतम पश्यैतम, सा प्लस एषा सैषा, देव प्लस औदार्यम देवौदार्यम, राज प्लस ऐश्वर्यम राजैश्वर्यम, जल प्लस ओघः जलौघः, वन प्लस औषधि वनौषधि। तो ये आपकी संधियाँ भी हो गई। आइएगा अब तेईस में अभ्यास को पढ़ना आरंभ करते हैं। इसमें शब्दकोश देखिएगा। का विभाग, धेनु गाय काव, रेणु धूल, रज्जु रस्सी रोप, सुलेख सुलेख अच्छा लेख, परिणाम परिणाम, अंक अंक मार्क्स, अवकाश छुट्टी हॉलिडे, कक्षा श्रेणी क्लास, परीक्षा परीक्षा एग्जाम, संचिका कॉपी नोटबुक, लेखनी कलम पेन और पेंसिल एटसेट्रा, मसी स्याही इंक, मसी पात्रम दावात मीन्स इंक पॉट, मित्रम मित्र फ्रेंड, उत्तरम उत्तर आंसर, क्रीड़ा क्षेत्रम क्रीड़ा क्षेत्र प्लेग्राउंड खेलने का मैदान, अब देखिएगा ख विभाग, उत्तीर्ण अनुपास, अनुत्तीर्ण माने फेल, असफल, और उपस्थित उपस्थित प्रेजेंट, और अनुपस्थित अनुपस्थित। ये आपके धातु से बने हुए ये विशेषण शब्द हैं, इनका प्रयोग हम आगे देखेंगे। अब आइएगा आपके इस शब्दकोश में धेनु शब्द नया आया है, उसके आपको रूप चलाने पड़ेंगे, एक बार याद करना ही पड़ेगा उसका रूप। तो आइएगा धेनु शब्द का मैं रूप आपको स्मरण करा देता हूं। धेनु गाय, उकारांत ह्रस्व उकारांत स्त्रीलिंग शब्द, यह ह्रस्व उकारांत स्त्रीलिंग शब्द है। धेनु धेनु धेनवः धेनुम धेनु धेनूः धेन्वा धेनुभ्याम धेनुभिः धेन्वै धेनवे धेनुभ्याम धेनुभ्यः धेन्वाः धेनोः धेनुभ्याम धेनुभ्यः धेन्वाः धेनोः धेन्वोः धेनूनां धेन्वां धेनौ धेन्वोः धेनुषु हे धेनो हे धेनु हे धेनवः। इसमें आपके चतुर्थी विभक्ति एक वचन में दो रूप आते हैं इसके, देखिएगा, देखें आपने, मैंने आपको मैं समझा देता हूं। धेन्वई और धेनवे दोनों में से किसी एक का आपको प्रयोग करना है वाक्य में, जहां कहीं पर भी वाक्य में बनाने के लिए आता है, दोनों का प्रयोग नहीं करना है। चाहे आप धेन्वई बोलिएगा चाहे आप धेनवे बोलिएगा, कोई भी एक शब्द प्रयोग कीजिएगा, दोनों आपको नहीं करने हैं। इसी प्रकार से आगे पंचमी और षष्ठी विभक्ति में एक वचन में दो दो रूप आए हैं, धेन्वाह धेनोह, धेन्वाह धेनोह, तो इसको भी इसी प्रकार से जानना चाहिए। और इसी प्रकार से सप्तमी विभक्ति में भी एक वचन में दो रूप आए हैं, देखिएगा धेन्वाम और धेनौ, तो इसमें भी कोई एक का आपको प्रयोग करना है। तो अब आपको इसी प्रकार से जो शब्दकोश में दिए हुए शब्द हैं, रेणु, रज्जु, ये दो शब्द हैं, इनके रूप आपको धेनुवत चलाने हैं।
और आगे के सुलेखा ये सभी राम के समान जो पुल्लिंग है, और कक्षा, परीक्षा, संचिका, ये रमा के समान, स्त्रीलिंग में रमा के समान, और मसी मसी का स्त्रीलिंग में नदी के समान चलेगा, और मसी पात्रम ये गृहम के समान चलेगा, नपुंसकलिंग है। तथा मित्रम, उत्तरम, क्रीड़ा क्षेत्रम, इनके रूप गृह के समान चलेंगे। और ये उत्तीर्ण आदि शब्द हैं, ये विशेषण हैं, जिसके विशेषण बनते हैं, इनका भी वही लिंग हो जाता है, अर्थात ये तीनों लिंग वाले हैं, पुल्लिंग के साथ पुल्लिंग, नपुंसकलिंग के साथ नपुंसकलिंग और स्त्रीलिंग के साथ स्त्रीलिंग। अभी हम आगे आपको वाक्यों में बता देंगे। आइएगा, अब आप अब पढ़िएगा आगे, अभ्यास सोलह सत्रह में दिए सप्तमी के नियमों का पुनः अभ्यास करो। आइएगा, चलिए देख लेते हैं सप्तमी के दोनों अभ्यास हैं तो इनकी आवृत्ति हम कर लेते हैं। देखिएगा, सप्तमी में जो पहला था, अधिकरण कारक में सप्तमी विभक्ति होती है, जैसे विद्यालय पठती, विद्यालय में पढ़ता है, यह आपको मालूम है। और विषय में, बारे में, अर्थ में तथा समय बोधक शब्दों में भी सप्तमी विभक्ति होती है, उसके उदाहरण नीचे दिए हैं, जैसे मोक्ष के बारे में इच्छा है, मोक्षे इच्छा अस्ति, और विषय में जैसे धर्मे अभिलाष अस्ति, और जैसे स प्रातः काले आगच्छति, वह प्रातः काल में आता है, तो ये समयवाची प्रातः काल, तो सप्तमी हो गई इसमें। इसी प्रकार से आगे भी देखिएगा। और आगे सूचना है, प्रातः सायं नक्तम, ये अव्यय हैं तो इनके रूप नहीं चलते। प्रातः का अर्थ प्रातः काल, और सायं का अर्थ है सायंकाल, और नक्तम का अर्थ है रात्रि, नाइट। अब आगे आइएगा, नियम अड़तालीसवां देखिएगा। ये हमने आपको पहले भी समझा दिया था कि एक क्रिया के बाद दूसरी क्रिया होने पर पहली क्रिया में सप्तमी होती है। कर्तृवाच्य में कर्ता और कृदंत में सप्तमी होगी। यह पहले आपको वो वीडियो सुननी पड़ेगी, मुझे भी संख्या याद नहीं है, पर जो सोलहवें अभ्यास को जिसमें पढ़ाया गया है उस वीडियो को देखिएगा, तो थोड़ा सा आपको वहां पर और अच्छी प्रकार से समझ में आएगा। जो अभी मैं यहाँ समझाने लगूंगा तो सारा टाइम इसी में चला जाएगा, और यदि किसी को समझ में नहीं आता है कमेंट कीजिएगा। तो कहते हैं कर्तृवाच्य में कर्ता में और कृदंत में सप्तमी होगी, और कर्मवाच्य में कर्म और कृदंत में सप्तमी होगी। तो हमने उदाहरण देख लेते हैं आगे हम कि जैसे राम के वन जाने पर भरत आए, पहले भी देख लिया था हमने। अब देखिएगा, ये कर्तृवाच्य है। तो रामे वनम गते भरत आगत। तो पहली क्रिया में यह नियम लगेगा, पहली क्रिया वाले वाक्य में। तो पहली क्रिया कौन सी है? गत, जाना, राम गए तो कर्ता कौन है? राम। और क्रिया कौन, क्या है? गत। तो क्या है? और ये कर्तृवाच्य है। तो हमने नियम बताया कर्तृवाच्य के कर्ता में सप्तमी और क्रियावाची कृदंत में। ये गत शब्द कैसा है? कृत प्रत्यांत है, इसलिए इसमें सप्तमी हो गई। और वन में द्वितीय है, क्योंकि कर्तृवाच्य कर्तृवाच्य के कर्म में द्वितीय होती है। और आगे के वाक्य देखिएगा, मेरे कार्य कर लेने पर गुरु आए तो मया कार्य कृते गुरु आगतः, ये कर्मवाच्य है। कर्मवाच्य कर्मवाच्य में नियम बताया, कर्ता में तृतीया होती है और कर्म में सप्तमी होती है और जो कृदंत है उसमें भी सप्तमी होती है। तो मया कार्य कृते, मया कार्य कृते गुरु आगतः, गुरु आए। ऐसे रामे आगते सीता अपि आगता, राम के आने पर सीता भी आई। अब जहाँ तक है समझ में आपको आना चाहिए, और इसको हम आगे और आएगा, हम आगे के वाक्यों में और आपको समझाएँगे। अब आगे सत्रहवां अभ्यास देखिएगा। इसमें नियम था प्रेम, आसक्ति और आदर सूचक शब्दों और धातुओं के साथ सप्तमी विभक्ति होती है। तो जैसे तस्य मयि स्नेह अस्ति, उसका मुझमें स्नेह है, तो ये क्या है? प्रेम आसक्तिवाची हो गया। तो मई मुझमें, तो सप्तमी हो गई मई। इसी प्रकार से आगे भी देखिएगा, तस्य कन्यायाम स्नेह अस्ति, उसका कन्या में स्नेह है, प्यार है, प्रेम है। तो आगे भी इसी प्रकार से इनको देखिएगा सबको उदाहरण को पुस्तक में। नियम पचास है, संलग्न और चतुर अर्थ वाले शब्दों के साथ में भी सप्तमी होती है। जैसे वह पढ़ाई में संलग्न है तो सह पठने लग्न युक्त तत्पर आसक्त वास्ति। तो लग पठने, तो पठने में सप्तमी हो गई, पढ़ने में लगा हुआ है। ऐसे राम विद्यायाम कुशल निपुण चतुर पटु दक्ष वा अस्ति, सामान्य है।
आगे एक नियम और है, इसका देख लीजिएगा। फेंकना अर्थ की धातुओं के साथ तथा विश्वास और श्रद्धा अर्थ वाली धातुओं और शब्दों के साथ भी सप्तमी होती है। जिस पर कोई चीज़ फेंकते हैं उसमें तदवाची में सप्तमी होती है, और जिस पर विश्वास करते हैं, जिसमें श्रद्धा रखते हैं, तदवाची शब्द में सप्तमी होती है। उदाहरणों में स्पष्ट है। मृगे बाणम क्षिपति, मृग के ऊपर बाण को फेंकता है, मृग में सप्तमी हो गई। मुंचती वा तस्य धर्मे विश्वास श्रद्धा वा अस्ति, सामान्य है। स धर्मे विश्वसिति, वह धर्म में विश्वास करता है तो धर्म में सप्तमी हो गई। तो ये आपके दोनों अभ्यासों के नियमों की मैंने पुनरावृत्ति करा दी। अब आइएगा इस अभ्यास में दिए हुए नियमों को देखते हैं। संधि सूत्र आता है, अट्ठावनवां नियम है संधि सूत्र। अब हम इसको लिख करके भी देखेंगे, समझेंगे। देखिएगा, अकह सवर्णे दीर्घ। अकह माने अक प्रत्याहार है, ये सूत्र है आपका अकह सवर्णे दीर्घ। अक, अक का अर्थ है यहाँ पर अ, अवर्ण, ई वर्ण और उ वर्ण और री वर्ण और ली वर्ण। अक प्रत्याहार है, अक के अंदर यही आते हैं, हमने पहले ही प्रत्याहार पढ़ा हुआ है। तो अ, ई, उ, री, ली, इनको कहते हैं, इनको सवर्णे दीर्घ। सवर्ण होने पर, ये सवर्ण कैसे सवर्ण? जैसे अवर्ण, अवर्ण के अंदर कितने हैं? तीन, आ और एक प्लुत भी होता है, और ऐसे ही ई, ई और ये प्लुत ई और ये उ और ये प्लुत उ, ये तीन का अंक है, ये तीन का अंक लिख रहा हूँ मैं, तीन, क्योंकि ये तीन मात्रा है दर्शाने के लिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओ ये क्या चीज लिख दी गुरुजी ने। तो प्लुत के पीछे तीन का अंक लिख देते हैं, उसका तात्पर्य होता है यह तीन मात्रिक है। और ऐसे ही री, तो ये री और ये भी आपकी प्लुत, और ये हो गई ली ली का दीर्घ होता नहीं है, प्लुत होता है। ठीक है? तो ये ये आपस में सभी सवर्ण हैं, ये एक विभाग के हैं, ये अपने वर्ण के हैं तीन। इसी प्रकार से ये तीन अपने वर्ण के हैं, उ वर्ण के तीन, री वर्ण के तीन और री वर्ण के दो। ये आपस में सभी सवर्ण हैं, परंतु ये आ और ऐसा लिख देंगे तो आ का सवर्ण ई नहीं है और ना ही ई का सवर्ण आ है, ये अलग अलग हैं। आ का सवर्ण कौन सा है? आ आ। ई का सवर्ण कौन सा है? ई ई। इसलिए ये कह रहे हैं कि अकह। ये मैंने आपको पूरा समझा दिया। कि सवर्ण के परे रहते दीर्घ हो जाता है। अभी मैंने मोटा समझाया, अब आपकी हिंदी देखिए, फिर और लिख के बताता हूं। आ ई उ री, ली को छोड़ दिया क्योंकि ली कहीं मिलता नहीं है भाषा में। के बाद सवर्ण अर्थात समान अक्षर हो तो दोनों के स्थान पर उसी वर्ण का दीर्घ हो जाता है। अभी हम बतलाएंगे आपको कैसे होता है। अर्थात अ या आ प्लस अ या आ, इनके बराबर क्या होगा? आ। इसी प्रकार से ई या ई प्लस ई या ई बराबर ई। इसी प्रकार से उ या उ प्लस उ या उ बराबर उ। री नंबर चार, री प्लस री बराबर री। अब उदाहरण में आ जाइएगा, हमने आपको समझा दिया। चाहे आपका ह्रस्व इधर हो और दीर्घ इधर हो तो भी क्या होगा? आ, राइट। और आपका दीर्घ इधर हो और इधर ह्रस्व हो तो भी क्या होगा? आ। इसी प्रकार से अन्य वर्णों के विषय में भी जान लेना चाहिए, राइट। अब उदाहरण देखिएगा आप। हिम हिम प्लस आलय बराबर, देखिएगा ये क्या है? ह्रस्व अ, और ये क्या है? दीर्घ आ, बराबर क्या हो गया? हिमा, हिमालय बन गया हिमालय, तो ये दीर्घ हो गया। इसी प्रकार से दूसरा उदाहरण लीजिएगा, विद्या प्लस आलय, लिखने की आवश्यकता नहीं, सरल है। इसी प्रकार से श्री प्लस ईशः, तो श्री प्लस ई शाह दोनों तरफ दीर्घ दीर्घ है तो भी क्या होगा? दीर्घ ही होगा। श्री शाह। इसी प्रकार से गुरु प्लस उपदेश गुरुपदेश, होत्री प्लस ऋकार होत्रीकार, दीर्घ हो गया। ये आपको मैंने दीर्घ संधि समझा दी, जो कि संधि प्रकरण में भी मैंने आपको विस्तार से समझा दी है। वहां पर भी आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर के संधि प्रकरण में दीर्घ संधि। तो मित्रों, यह अकः सवर्णे दीर्घ संधि मैंने लिख करके आपको समझा दी, और ये कक्षा थोड़ी सी बड़ी है, इसलिए हम इस अभ्यास को कुछ अधिक भागों में बांटेंगे, तो इसलिए आज के पाठ को हम यहीं पर विराम देते हैं। फिर आगे के जो नियम हैं इसी अभ्यास के, वो हम आगे की कक्षा में पढ़ेंगे। इतना ही कहते हुए आप सभी से निवेदन करना चाहता हूं कि आप जो भी महानुभाव इसका जो सेकंड पार्ट रचनानुवाद कौमुदी है उसको पढ़ना चाहते हैं, संस्कृत के माध्यम से उसको पढ़ाया जाना है और लगभग उसकी 150 कक्षाएं होंगी। उन 150 कक्षाओं का आप लाभ लेना चाहते हैं तो शीघ्र ही इन मोबाइल नंबर पर संपर्क करके अपना रजिस्ट्रेशन करा लें, अन्यथा आप उन कक्षाओं से वंचित रह जाएंगे। आइए इतना ही कहते हुए आप सभी को प्रणाम करता हुआ अपनी वाणी को विराम देता हूं। इति ओम शम।